Hey Hello Everyone, I hope you all are doing well, this is Deepa और आज हम टाइट्स के बारे में बात करेंगे, तो चलिए शुर करते हैं आज का सेशन लेकिन सेशन को स्टार्ट करने से पहले, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज चैनल को सब्ट्राइब और शायर करना मत भूलना बिसिकली टाइट्स जो होती हैं, वो मून की ग्रैविटेशनल फोर्स की वज़े से जनरेट होती हैं सन का भी इसमें रोल रहता है, लेकिन सन हमारे अर्थ से जाधा दूरी पर होनी की वज़े से यानि कि distance जाधा होने की वज़े से इसका जो gravitational force है वो कम लगू होता है और tides basically जो है sun के द्वारा ही generate होता हमें दिखता है Periodical rise and fall of ocean water refers to tides सभी को पता है और tides जो है इसका जो interval होता है वो 12 गंटे 25 मिनिट approximately दो tides के बीच में interval होता है और tides जो होती है very long waves अब सभी को पता है इन general हमें पता है और gravitational forces की वज़े से generate होती है जासे के मैंने कहा and centrifugal forces यानि कि earth की centrifugal forces भी tides generation में बहुत जादा role play करती है so we are done with our session today चर्ड़ोसा session था मिलते है नेक्स session में till then thank you so much and bye bye